कहाँ है aam aadmi party के 10 में से 7 सांसद? कहाँ है राघव चड्ढा? कहाँ है यहाँ आपको बता दें जो लगातार आवाज उठाती रहती है स्वाति मालीवाल और तमाम इनके बड़े नेता हरभजन सिंह हो जाएं। आज aam aadmi party पर BJP लगातार तंज कस रही है। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं, aam aadmi party के जितने सांसद हैं वो गायब हैं, तो क्या ऐसा अंदेशा लगाया जाए कि वो इस्तीफा देंगे? आपको बता दें इस्तीफे के दौर को लेकर लगातार यह संशय बना हुआ है, क्या aam aadmi party के जितने सांसद हैं वो केजरीवाल को इतने मुश्किल घड़ी में छोड़कर भाग गए हैं? इतने मुश्किल घड़ी में मैं इसलिए कह रही हूं, अभी देखिए जेल के अंदर हैं, अभी कोई सुनवाई नहीं हुई है, मंडे तक का इंतजार करना होगा। सोमवार के बाद ही कुछ सुप्रीम कोर्ट में उनकी याचिका जो है वो उसकी फाइल ओपन होगी। और इसी बीच आपको बता दें कपिल मिश्रा ने जमकर हमला बोला है और कपिल मिश्रा ही नहीं तमाम BJP के नेता हमला बोल रहे हैं कि कहां हैं aam aadmi party के बाकी दिग्गज नेता, क्या ये अपने केजरीवाल को बीच मझधार में भाग खड़े हुए छोड़कर। और देखिए यहां आपको बता दें, यहां कहा जा रहा है कि लंदन में है राघव चड्ढा आंख की सर्जरी कराने को लेकर, तो सब जनता सवाल पूछ रही है कि आंख की सर्जरी क्या अभी करानी थी? इसके साथ उनकी जो वाइफ हैं परिणीति चोपड़ा, उनकी एक फिल्म आ रही है, उनकी रिलीज डेट आ गई। और इसी बीच आपको बता दें हरभजन सिंह ने 24 तारीख को भगवंत मान की बेटी को जन्मदिन की बधाई तो दे दी, लेकिन केजरीवाल के भ्रष्टाचार के बारे में कोई शब्द नहीं बोला। विरोध प्रदर्शन में भी वो शामिल दिखाई नहीं दिए हैं। कपिल मिश्रा भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता, जिन्होंने पहले भविष्यवाणी की थी कि सत्येंद्र जैन, केजरीवाल और मनीष सिसोदिया, इनका जो अंत है राजनीति का।
यह स्पष्ट हो चुका है कि aam aadmi party के नेता अनर्गल बयानबाजी करते हैं, सनसनी फैलाने के लिए कुछ भी बोलते हैं। मूल समस्या यह है कि Delhi सफर कर रही है, Delhi के सारे कामकाज बाधित हो रहे हैं, लेकिन जो सत्ता का लोभी जेल से सरकार चलाना चाहता है, जेल से सरकार चलाना प्रशासनिक तरीके में, प्रशासनिक ढांचे में संभव नहीं है, लेकिन उनको Delhi की चिंता नहीं है। व्यक्तिगत लाभ के लिए सत्ता मोह में वो कुर्सी से चिपके रहना चाहते हैं, इसलिए दूसरे को CM पद पे लाना भी नहीं चाहते और Delhi का काम रुका हुआ है। सवाल उठता है कि Delhi जिन समस्याओं से गुजर रही है उनका निदान कौन करेगा? हम जनप्रतिनिधि हैं, हमारा कार्य होना चाहिए सबसे पहले कि Delhi के लोगों का कार्य हो, जो दैनंदिन रोज के दिन में काम होते हैं वो हो, लेकिन वो इस समय ठप पड़ा हुआ है।
और ये लोग कुछ भी बयान दे देते हैं सनसनी पैदा करने के लिए। हमारा मानना है कानून अपना काम कर रहा है और सनसनी फैलाने की जगह, झूठ बोलने की जगह, भविष्य के झूठ को आकार देने की जगह Delhi कैसे चलेगी, इसकी चिंता करनी बहुत जरूरी है।
भ्रष्टाचार की वजह से होगा और इनका अंत तिहाड़ जेल में होगा। तो कपिल मिश्रा कह रहे हैं कि देखिए मेरी भविष्यवाणी आज सच साबित होता, होती दिखाई दे रही है। मैंने कह दिया था कि इनके भविष्यवाणी के तहत यहाँ इनका जो अंत है वो भ्रष्टाचार के तहत होगा और आज देखिए इनका अंत उसी तरीके से हो रहा है। आपको चलिए नाम गिनवाते हैं। स्वाति मालीवाल अमेरिका में है, इनकी जो नेत्री हैं स्वाति मालीवाल, देखिए वो अमेरिका में उन्होंने कहा कि मेरी बहन की तबीयत खराब है, वो लगातार अमेरिका में कई सालों से रह रही थी, उसकी तबीयत अचानक से बिगड़ी और जिसका देखभाल मैं कर रही हूँ। राघव चड्ढा भी तबीयत के बहाने से हैं, हरभजन सिंह पार्टी के नारों में शामिल नहीं है, उन्होंने साफ इनकार कर दिया, क्रिकेट पर खूब बोल रहे हैं लेकिन ऐसे नहीं बात कर रहे हैं। यही सब मद्देनजर देखिए aam aadmi party के नेता कहाँ गायब हैं, इस पर संशय बना हुआ है कि पार्टी अभी जो बिखरी हुई है इस पर क्या कहेंगे Sanjay Singh. आपको बता दें Sanjay Singh ने पूछा आपके जो विधायक है उतनी बड़ी पार्टी भी नहीं है, BJP भी नहीं है, Congress भी नहीं है कि खूब बड़ी पार्टी है, खूब नेता है तो कुछ नेता गायब हो जाए, छुट भैये नेता गायब हो जाए तो कोई फर्क ना पड़े। देखिए ये छोटी पार्टी है और इसके नेता गायब हो रहे हैं, यानी कि एक नजर टिक जाती है कि कहां इनके तमाम नेता और आखिर शराब घोटाले में वो सामने आते दिखाई क्यों नहीं दे रहे हैं। चलिए एक बार नाम जानेंगे आपको और कौन कौन से वो नेता हैं, पार्टी में क्या चल रहा है। 21 मार्च को arvind kejriwal की गिरफ्तारी के बाद से ही ये नेता ऑब्जर्वर के तौर पर देखे जा रहे हैं कि नहीं दिखाई दे रहे हैं। 10 राज्यसभा सदस्यों में से अधिकांश विरोध प्रदर्शन से गायब रहे हैं। केवल Sanjay Singh, संदीप पाठक, एनडी गुप्ता ने इस अवसर पर पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ खड़ा देखा गया है। जाहिर सी बात है, छोटी सी पार्टी में हर कोई नजर आता है, बहुत बड़ी पार्टी होती तो कुछ लोग गायब होते या अपने नेता की गिरफ्तारी के खिलाफ आवाज नहीं उठाते, लेकिन बात ढकी छुपी रह जाती। पर aam aadmi party में ऐसा नहीं होने वाला है। अब देखिए मैं आपको बता दूं, स्वाति मालीवाल जो जोरों शोरों से पक्ष रखती हैं aam aadmi party का, आपने देखा होगा। Sanjay Singh से जब पूछा गया कि भैया आपके नेता कहाँ हैं, तो कहा कि हम पार्टी के सिरे से इस पर बातचीत करेंगे। यानी कि Sanjay Singh ने इस बात को नहीं झुटलाया कि aam aadmi party के जो नेता है जितने, उनको जितने जोरों शोरों से इसका विरोध करना था, जैसे अभी देखिए सीबीआई ईडी का विरोध aam aadmi party कर रही है, अपने सिरे से कर रही है कि सब प्रधानमंत्री के इशारों पर हो रहा है, भैया हम फंस गए हैं और यहाँ सीबीआई ईडी हमारे पीछे लगा दी है, जानबूझकर लगा दी है, प्रधानमंत्री बदले ले रहे हैं। जबकि हाई कोर्ट की सख्त टिप्पणी arvind kejriwal पर आई है, आज तक किसी भी मुख्यमंत्री पर ऐसी टिप्पणी नहीं आई है। आपको बता दें कि हरियाणा के पूर्व गृह मंत्री अनिल विज भी इस पर जमकर फटकार लगाए कि नैतिकता बची होती तो केजरीवाल इस्तीफा दे देते। आपको बता दें केजरीवाल के इस्तीफे को लेकर एक और बात हो रही कि क्या जेल से सरकार चलाएंगे। आज तक किसी पार्टी को लेकर जेल से सरकार चलाता नहीं देखा जाया जा, नहीं देखा गया है। और कहा जा रहा है कि संविधान में सोचा नहीं हुआ किसी को, किसी ने कि एक मुख्यमंत्री जिसको जनता चुनकर भेजेगी वो इतना भ्रष्टाचार कर देगा कि इस पर एक हम संविधान बनाएं। ऐसा संविधान बना नहीं है। यही वजह है कि केजरीवाल सिटिंग मुख्यमंत्री के तौर पर जो गिरफ्तारी हुई है, अब इसको लेकर जमकर कटाक्ष किया जा रहा है कि इतनी बेइज्जती हो गई, इतनी थूथू हो गई केजरीवाल की कि अब उनको नैतिकता के तौर पर यहां पर इस्तीफा दे देना चाहिए था। एक बार मैं आपको दर्शकों नाम बताती हूं कौन कौन से वो नेता हैं जो लगातार गायब होते दिखाई दे रहे हैं। हरभजन सिंह, स्वाति मालीवाल, राघव चड्ढा। राघव चड्ढा युवा नेता हैं, उनको राज्यसभा भेजा गया। arvind kejriwal ने उनको कैलिबर को देखा, एक अच्छे वक्त, एक नॉलेजेबल व्यक्ति हैं और राघव चड्ढा बहुत अच्छे से अपनी बातें रखते दिखाई देते हैं, तो पार्टी ने उनको बड़ा कद दिया, बड़ा ओहदा दिया, लेकिन उसके बावजूद भी वो सर्जरी के बहाने से गायब हैं। स्वाति मालीवाल गायब है, महिला इनकी अच्छी नेत्री हैं। अशोक कुमार मित्तल, आपको बता दें कि अनुपस्थित रह रहे हैं अपने पार्टी गतिविधियों से। पंजाब स्थित लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के संस्थापक और आप सांसद मित्तल भी पार्टी गतिविधियों से काफी हद तक गायब हैं। उन्होंने कहा कि मैं, मुझे पार्टी ने विरोध प्रदर्शन के लिए अधिकृत नहीं किया है, पार्टी मुख्यालय हमें बताएगा कि हमें क्या करना है। यानी चलिए इनको तो पार्टी ने नहीं बोला है। नेक्स्ट चलते हैं, संजीव अरोड़ा। संजीव अरोड़ा ने कहा कि उन्होंने केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद 24 मार्च को उनकी पत्नी Sunita Kejriwal से मुलाकात की थी। उन्होंने रामलीला मैदान में India गठबंधन के विरोध प्रदर्शन में शामिल नहीं होने की बात स्वीकारी। अरोड़ा ने कहा वे इसलिए शामिल नहीं हो सके क्योंकि ये लुधियाना के पार्टी काम में एक व्यस्त थे। मतलब आपको पार्टी काम क्या होगा, केजरीवाल गिरफ्तार हुए हैं तो पार्टी का काम तो यही है ना। लेकिन देखिए इनके नेता गायब हैं। नेक्स्ट चलिए, बलबीर सिंह सीचेवाल ये भी गायब रहे और कह रहे हैं कि योजना बनी तो हम आएंगे। विक्रमजीत सिंह साहनी ये भी गायब रहे। तो मैंने आपको नाम बताया दर्शकों, ये तमाम नेता aam aadmi party के गायब हैं, इन पर संशय बना हुआ है, इन पर टिप्पणी की जा रही है कि आखिर बीच मझधार में जब केजरीवाल भ्रष्टाचार में डूब गए हैं, जब ये जानते हैं कि अब कुछ नहीं बच पाएंगे, शराब घोटाला तो हुआ है, भले Sanjay Singh ने इसको घुमा फिराकर बोला और एक दूसरे पर लांछन लगाते हुए दिखाई दिया। arvind kejriwal ने दूसरे पर लांछन लगाया, सौरभ आतिशी पर, आतिशी ने दूसरे आतिशी ने दूसरा नाम लिया, सौरभ ने दूसरा नाम लिया। अब ये तमाम बातों के बीच ये क्या aam aadmi party के सांसद जितने गायब है वो इस्तीफा देंगे, इस पर हमारी नजर टिकी रहेगी और आपको हम अपडेट करेंगे। आपकी जो भी राय हो जरूर बताइएगा हमें। शुक्रिया आपका।